Hello everyone and I welcome you all to our YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग JPSC mains का PAPER 3 डिस्कस करेंगे, जो कि डील करता है SOCIAL SCIENCE, HISTORY और GEOGRAPHY से। ये 200 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया था इसमें, और इसमें हम लोग को तीन, अ, तीन घंटे का टाइम मिला था, ठीक है। तो इसमें दो डिवीज़न में क्वेश्चन पूछे गए थे, एक थे HISTORY के, एक थे GEOGRAPHY के। और इसमें 20 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था जिसका टोटल मार्क्स 40 था, और बाकी सब्जेक्टिव क्वेश्चन थे जिसके टोटल मार्क्स एट, 160 था, 80 80 each from HISTORY and 80 from GEOGRAPHY। तो चलिए हम लोग इसे डिस्कस करते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है वह है कि मोहनजोदाड़ो में पाई गई नई नृत्य कीर्ति करती हुई लड़की की सुंदर मूर्ति किस धातु की बनी है? The beautiful figure of a dancing girl found at Mohenjodaro was made up of, तो इस, ये किसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ब्रोंज। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, the local self government was the most striking feature of, तो इसका आंसर होगा चोला एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। फिर थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, the military department during the Delhi Sultanate was also known as, तो इसे हम लोग दीवान अर्ज कहते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, what was the real name of Sher Shah Suri? तो जो शेर शाह सूरी का रियल नाम था, वास्तविक नाम था, वो था फरीद, ठीक है। फिर फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं, Dara Sheikh was the author of which one of the following book? तो दारा शेख इसमें से कौन से बुक के लेखक थे, पुस्तक के लेखक थे? तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि ये तीनों बुक के लेखक थे, सफीनत उल औलिया, सकीनत उल औलिया, मजमा उल बहरीन, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which year a royal commission was appointed to examine to examine the trafficking of intoxicating drugs in India? तो ये अपॉइंट किया गया था 1893 से 95 तक, तो इसका आंसर सी होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Gandhi ji was thrown out of the first class compartment during his first journey from Durban to, तो वो प्रिटोरिया जा रहे थे जब उन्हें, अ, गाड़ी से हटा दिया गया था, रेलगाड़ी से, ठीक है, फर्स्ट क्लास ट्रेन से। बोला था कि तुम लोग, अ, इंडियंस हो, तुम लोग थर्ड क्लास में जाओ। फिर who gave the famous slogan Delhi चलो, मतलब चलो दिल्ली, तो ये दिया गया था सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। फिर why was Birsa Munda release from prison on thirtieth of November 1897 CE before the expiry of his sentence? तो इसका आंसर होगा diamond jubilee celebration of empress Victoria, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when was the Gaya session of Indian National Congress held in which 800 tribals from the Chota Nagpur participated? तो ये हुआ था 1922 में। 1922 में गया सेशन होता है कांग्रेस का, इसमें सी आर दास वो प्रेसिडेंटशिप, अ, प्रेसिडेंट थे, ठीक है।
अब देखिए लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, इसमें चार क्वेश्चन आए थे। हर सेक्शन मतलब हर क्वेश्चन जो था वो एक पर्टिकुलर पीरियड से था। जैसे ये एंशिएंट पीरियड से था, ये मिडिवल पीरियड से था, ये मॉडर्न पीरियड से था और ये आपका झारखंड हिस्ट्री से था। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन था main features of the Indus valley civilization, तो इसमें आप क्या कर सकते थे, आप पहले तो इंट्रोडक्शन देते कि इंडस वैली सिविलाइजेशन कब था, उसका खोज कौन किया, ठीक है, वो सब। फिर आपको फीचर्स लिखना था तो आप फ्लो चार्ट बना सकते थे, ओके, तो आप वहाँ पे फ्लो चार्ट बना सकते थे। इसमें फीचर्स लिख करके आप एरो दे करके अलग अलग चीज़, जैसे ड्रेनेज पैटर्न था, अर्बन मतलब प्लान्ड सिटी हुआ करता था, फिर प्लान टाउन होता था जिसमें कि सिटाडल और वो था लोअर टाउन, आप वो डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट कर सकते थे। जितना आपका आंसर अट्रैक्टिव होगा उतना एग्जामिनर आपको मार्क्स देगा। फिर आर्ट एंड क्राफ्ट भी बहुत ज़्यादा उभरा था वहाँ पे, ठीक है, डांसिंग गर्ल हो गया, फिर आपका रेड बुल हो गया, मेल टॉर्सो हो गया, फिर एक प्रीस्ट किंग करते हैं जो ट्रिफॉइल पैटर्न में वो अपना क्लोथ ड्रैप किए थे सोल्जर पर वो, फिर रेड बस्टेड मेल टॉर्सो था, और टेराकोटा इमे, इमेजेस बहुत ज़्यादा था, ठीक है, टेराकोटा फिगराइंस, मदर गॉडेस, फिर सील बहुत ज़्यादा मतलब ट्रेड हुआ करता था। ट्रेड में आप लिख सकते थे कि जो मेलुहा है मेसोपोटामिया में, वो मेलुहा इंडिकेट करता है इंडस वैली सिविलाइजेशन को, ठीक है। तो ट्रेड मेसोपोटामिया के साथ हुआ होता था, तो उसमें लापिस लजूली हो गया, कॉपर का ट्रेड हो गया, और ये लोग जो ट्रेड करते थे वो क्रॉप्स का भी करते थे, ठीक है। एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा फ्लरिश कर रहा था, मेहरगढ़ का एग्जाम्पल दे सकते थे। उसके बाद फिर बहुत ज़्यादा एडवांस सोसाइटी था, जो घर बनता था वो बर्न्ट ब्रिक से बनता था। ये सब कुछ बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव फीचर्स था इंडस वैली सिविलाइजेशन का। आप ये लिखते लिखते आप एटलीस्ट सिक्स पेजेस आप लिख सकते हैं, ठीक है, उससे ज़्यादा ही लिख सकते हैं, पर आप सिक्स पेजेस तक इसको ख़त्म कर देना सही माना जाएगा। फिर दूसरा क्वेश्चन था critically examine the achievements and contribution of Sher Shah Suri. तो इसमें शेर शाह सूरी का अचीवमेंट्स, देखिए आपको ऐसा नहीं करना है कि आपको जो आता है सब लिख दे, ऐसा नहीं पूछा जा रहा है। यहाँ पे दो ही चीज़ पूछा है, अचीवमेंट्स और कंट्रीब्यूशन। बहुत लोग इसमें मार्क्स ख़त्म हो जाएगा वो लोग का, जो लोग की ऐसा किया है कि हाँ पूछा है अचीवमेंट्स और कंट्रीब्यूशन, वैसा हेडिंग देना होगा, क्योंकि एग्जामिनर चाहता है कि जो क्वेश्चन है वो उसका एस्पिरेंट उसका सही आंसर दे, ठीक है। टॉपिक मतलब जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसी को मिट करे वो, ऐसा नहीं कि उसको जो आता है सब लिख दे, ऐसा नहीं करना होता है। तो उसका अचीवमेंट क्या क्या था, तो वो मतलब जैसे वो बैटल लड़ा, हुमायूं को हराया, ठीक है, अपना गद्दी को संभालता है, ठीक है, और बहुत सारा मतलब उसका फिर उसको टाइटल मिलता है शेरशाह सूरी, ये सब। फिर अचीवमेंट में मिलिट्री वाला वो मतलब बल क्या बाबर का ही मिलिट्री में वो अपना आपको अपने आप को तैयार करता है और फिर उसी का बेटा हुमायूं को ये हराता है, ठीक है। कंट्रीब्यूशन में बहुत कुछ हो सकता है, जैसे दीवाने अर्ज वो मिलिट्री डिपार्टमेंट बनाता है, ये अलाउद्दीन खिलजी का वो जो मिलिट्री दाग चेहरा सिस्टम उसको ही कंटिन्यू करता है, रुपया देता है, ठीक है, रुपया का मतलब कॉइन देता है। उसके बाद फिर ये ग्रैंड ट्रंक रोड बनाता है, फिर बहुत सारा सराई बनाता है ये, ठीक है, जो अभी हम लोग लखीसराय, बेगूसराय, ये सब सराई है। सराई मतलब होता है रेस्ट हाउसेस। और ग्रैंड ट्रंक रोड में आप लोग मतलब जो चार ग्रैंड ट्रंक रोड वो जीटी रोड बनाया था वो आप दे सकते हैं, लिख सकते हैं। वैसे करके आपको इसको फिर शेर शाह सूरी को मतलब अच्छे से उसको कंक्लूड करना है, ठीक है, कुछ डायग्रामेटिकली इनोवेट करना है आंसर को। फिर discuss the role of Mahatma Gandhi in Indian national movement. यहाँ ये देखना है कि महात्मा गांधी का रोल पूछा है और किसमें पूछा है, तो इंडियन नेशनल मूवमेंट में पूछा है। आपको और उत-, मतलब इधर उधर का बात नहीं लिखना है, बस ये, ये नहीं लिखना है कि वो साउथ अफ्रीका में क्या किए, ये लिखना है कि वो इंडियन नेशनल मूवमेंट में क्या किए। तो आपको स्टार्ट करना था चंपारण से, चंपारण से आप खिलाफत मूवमेंट, फिर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट ये होता, फिर तो गांधी जी ट्रू स्टेज में आ जाते हैं, फिर वो सी डी एम के टाइम जगते हैं, ठीक है, मतलब जब उनको जेल से निकाल मतलब बाहर किया जाता है तब फिर वो आते हैं, फिर वो दांडी मार्च करते हैं, फिर वो, अ, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होता है, ठीक है, उसके बाद फिर सी डी एम कंटिन्यू किया जाता है, उसके बाद फिर क्विट इंडिया मूवमेंट होता है जब वो डू और डाई का स्लोगन देते हैं और फिर जा कर के इंडिया आज़ाद होता है। तो इंडियन नेशनल मूवमेंट पे इनका, इनके बारे में बताना था, ठीक है, ये था क्वेश्चन। फिर फोर्थ क्वेश्चन था, after the Birsa movement, Birsa Munda's movement, the struggle of tribal of Jharkhand gave up its militant and violent methodology and took up constitutional and peaceful cause. How far do you agree with this statement? तो यहाँ से क्या पूछा गया, इसमें आपको बहुत सारा ऐड करना है, जैसे बिरसा मूवमेंट के बाद कौन-कौन सा मूवमेंट हुआ, ठीक है, इसमें आप बिरसा मूवमेंट लिख सकते थे, ताना भगत मूवमेंट लिख सकते थे, क्योंकि ये बिरसा मूवमेंट के बारे में आपको इसमें बताना है। उसके बाद बताना है कि बिरसा मूवमेंट में ये लोग रिलीजियसली फाइट किया था ब्रिट-, अ, ब्रिटिशर्स से। उसके बाद ताना भगत मूवमेंट आया, वो भी रिजी-, रिलीजियसली फाइट ही किया था ब्रिटिशर्स से, ठीक है, और एक तरह से पीसफुल कॉज के लिए ये लोग लड़ाई करता था, ठीक है। तो आपको इसी को इलाबोरेट करना है। तो इसमें आप लोगों को मेनली बिरसा मूवमेंट पे फोकस करना है, ताना भगत मूवमेंट पे फोकस करना है और बाकी मूवमेंट जो इसके बाद होता है झारखंड में। अब हम लोग ज्योग्राफी के सेक्शन को देखते हैं। तो according to Wegener the continent drifts toward, तो जो, अ, वेगनर के सिद्धांत के अकॉर्डिंग, वेगनर जो अपना सिद्धांत देता है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, इसमें वो बताता है कि जो टोटल पहले वो जो लैंड था उसको पेंजिया कहते थे और वो सराउंडेड था, अ, पैंथलासा से जो कि ओशन था। बाद में वो टूट जाता है और फिर वो अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड बनाता है, ठीक है। अंगारा लैंड, अ, ऊपर वाला पार्ट मतलब जो कि अभी, अ, यूरोप, नॉर्थ अमेरिका ये सबको कंप्राइज करता है। वहीं जो गोंडवाना लैंड है उसमें उसका पार्ट अभी इंडिया भी है। तो इसी के बारे में बताना था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका इक्वेटर एंड द वेस्ट, ठीक है। तो ये जो मूव कर रहा था इक्वेटर और वेस्ट के तरफ, ठीक है। आप एक बार इसे रीचेक भी कर सकते हो क्योंकि आई थिंक ये, ये भी सही हो सकता है, ठीक है, इक्वेटर एंड द ईस्ट, क्योंकि ये इस तरफ जा रहा था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, temperate cyclone occurs between which latitude. तो टेम्परेट साइक्लोन का बात हो रहा है, साइक्लोन दो टाइप का होता है, एक होता है ट्रॉपिकल, एक होता है टेम्परेट। ट्रॉपिकल साइक्लोन वो होता है जो ट्रॉपिक्स पे बनता है और टेम्परेट साइक्लोन वो होता है जो टेम्परेट पे बनता है। तो ऐसा क्या होता है जो वहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होता है, तो वहाँ पर जो लो प्रेशर क्रिएट होता है ना वो डायनेमिक, डायनेमिकली इंड्यूस्ड होता है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जो एक साइकिल बनता है, फेरल साइकिल वो सब, और फिर पोलर साइकिल, अलग-अलग साइकिल बनता है, try sir, try circular cellular circulation करते हैं हम लोग उसको एटमॉस्फेयर का, तो उसके कारण। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा 35 से 65 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ। फिर what is the average annual temperature of ocean, इसका आंसर होगा 63 degree Fahrenheit. Kargil is situated on the banks of, तो इसका आंसर होगा सुरू रिवर, ठीक है। फिर Tenughat power project is concern with, तो तेनुघाट पावर प्रोजेक्ट जो है ये कंसर्न करता है थर्मल पावर से, ठीक है, it is concern with the thermal power. Then the next question, which one of the following is the longest national highway of India, तो इसका आंसर होगा एन एच फोर्टी फोर, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, who propounded the binary star hypothesis, तो इसका आंसर होगा Russell, Russell propounded the binary star hypothesis. फिर विच इरोजनल एजेंट फॉर्म ज्यूगन, ठीक है, तो ये ज्यूगन है, ये इरोलियन लैंडफॉर्म है जो कि विंड से बनता है, ठीक है। इसमें यार्डेंग, ज्यूगन, मशरूम रॉक, ये सब जो है ये एरोलियन लैंडफॉर्म है, ठीक है, एरिड लैंडफॉर्म। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following groups of district has higher concentration of tribals in Jharkhand as per 2011 census, तो इसका आंसर जो होगा वो होगा खूंटी, सिमडेगा एंड गुमला, ठीक है, खूंटी, सिमडेगा एंड गुमला। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following district in Jharkhand has got the highest irrigated area, तो इसका आंसर जो होगा वो होगा पलामू, ठीक है। पलामू है, पलामू वो डिस्ट्रिक्ट है झारखंड का जहाँ पे इरिगेशन सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है। तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे जो कि JPSC में पूछे गए थे। तो जो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन था GEOGRAPHY में, जिसमें कि चार क्वेश्चन थे और हम लोग को इसमें से दो क्वेश्चन लिखना था, जिसमें प्रत्येक का मार्क्स फोर्टी फोर्टी होता, टोटल एटी। तो जो पहला क्वेश्चन था वो है describe the weather of a tropical cyclone, where do this storm originate and what part do they usually follow. तो हम लोग को इसमें एक क्या, काम क्या करना था कि पहले हम लोग को कीवर्ड्स पे ध्यान देना होता है कि जैसे वेदर हो गया, ठीक है, ये ओरिजिनेट कहाँ कर रहा है और ये किस पाथ को फॉलो करता है, ये तीन इसमें कीवर्ड है। तो हम लोग को पहले तो इसका इंट्रोडक्शन देना होगा कि ट्रॉपिकल साइक्लोन क्या होता है, ये ट्रॉपिक्स पे ओरिजिनेट करते हैं, ये एक आ, लो प्रेशर एरिया क्रिएट किया जाता है, जिसमें लगभग सत्ताईस डिग्री सेल्सियस का वो चाहिए, टेम्परेचर चाहिए, और ये कोरियोलिस फोर्स के प्रेजेंस में ये होता है, ठीक है। और ये वेदर कैसा क्रिएट करते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, मतलब क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड फॉर्म होता है, ठीक है। एक आई बनता है, जैसे कि ये अगर डायग्राम है, ठीक है, ये यहाँ पे आई बन गया, ये आई ऑफ द साइक्लोन है, ठीक है। और फिर बहुत ऐसे मतलब क्लाउड फॉर्मेशन होता है, ये आई वॉल हो गया, ठीक है, मतलब जहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होगी, यहाँ पे एकदम काम रीजन होता है, मतलब यहाँ कुछ नहीं हो रहा है, ठीक है। और धीरे धीरे ये बढ़ते रहता है। ये एक तरह से ना अपना एनर्जी को ट्रांसफ़र करता है, एनर्जी को लूज़ कर रहा है, इसीलिए एक लैंड को खोज रहा है, क्योंकि मतलब इसको एनर्जी तब तक मिलता रहेगा जब तक पानी है, जब तक मॉइस्चर है नीचे, ठीक है। तो ये एक उस टाइप का पाथ फॉलो करता है और वहाँ तक वो जाता है। तो इसमें वेदर कैसे एसोसिएटेड है, वही कि बहुत ज़्यादा बारिश होता है, लो प्रेशर हो जाता है, बहुत स्टॉर्म्स, बहुत ज़्यादा मतलब कि साइक्लोन को भी क्लासीफाई किया गया है, तो बहुत 275 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भी ये बहुत ज़्यादा, ये जैसे हाल में जो आया था अम्फान, ये आपका जो सुंदरबन वाला एरिया था उसको पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया था, ठीक है। तो वैसे हम लोग को इसको करंट अफेयर से भी रिलेट करके लिखना। और ये ओरिजिनेट कैसे करता है, तो उसमें हम लोग ये लिख सकते हैं क्योंकि इसको एक मतलब कंडीशन लिख सकते हैं कि कंडीशन क्या होना चाहिए इसका फॉर्मेशन का, और कोरियोलिस फोर्स होना चाहिए, लो लेवल डिस्टर्बेंस मतलब डिस्टर्बेंस थोड़ा कम होना चाहिए, ठीक है। और वैसे ही हम लोग को इसको कंक्लूड करना है, ठीक है। आपको इसको करंट अफेयर से ज़्यादा अगर रिलेट करके लिखिएगा तो आपका आंसर और अच्छा डायनेमिक होगा और जो एग्जामिनर होगा वो आपको ज़्यादा मार्क्स देगा, ठीक है। और इसका बहुत सारा स्टेज भी होता है, जैसे कि ओरिजिन स्टेज हो गया, अर्ली स्टेज हो गया, मैच्योर स्टेज हो गया। मैच्योर स्टेज में ये तब होता है जब एकदम पहुंचने वाला रहता है ये लैंड को, और उसके बाद जब वो लैंड के अंदर पेनिट्रेट कर जाता है अंदर, तब वो धीरे धीरे डाइंग स्टेज में आ जाता है कि अब वो मर गया है साइक्लोन, ठीक है। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, describe the relationship between annual rainfall in India and its natural vegetation. Annual rainfall के बारे में बताना और नेचुरल वेजिटेशन कि वो दोनों में संबंध क्या है। तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है, मतलब डायरेक्टली इन्फ्लुएंस्ड है, क्योंकि अगर हम लोग इंडिया का मैप देखें, ठीक है, अगर ये इंडिया का मैप है तो एक तो यहाँ का जो वेजिटेशन और एक यहाँ का जो वेजिटेशन है, दोनों का जो वेजिटेशन है, ठीक है, यहाँ पर भी ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे वेस्टर्न घाट होने के कारण मैक्सिमम वर्षा होती है, मतलब लगभग 200 सेंटीमीटर से ऊपर। और वहीं यहाँ पर जो माउंटेन राम चेरापूंजी वाला रीजन है मेघालय में, यहाँ पर ये बहुत वर्षा होती है, ठीक है। तो यहाँ का अगर हम लोग वेजिटेशन भी देखें, दोनों ट्रॉपिकल एवरग्रीन ट्रीज़ मिलते हैं यहाँ पे फॉरेस्ट। फिर अगर हम लोग यहाँ का एरिया देखें जो राजस्थान है, थार डेजर्ट, यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे अरावली लोकेटेड है, तो जो विंड है वो पैरेलली फ्लो कर जाता है। पैरेलली फ्लो करने के कारण क्या होता है, यहाँ पे बारिश नहीं होती है। बारिश नहीं होने के कारण यहाँ का जो वेजिटेशन है वो बिल्कुल ही आ, मतलब वृक्षहीन होता है, मतलब फॉरेस्ट लेस होता है। यहाँ पर मेनली थॉर्नी फॉरेस्ट मिलते हैं, ठीक है। और वो लोग भी अपने आप को मॉडिफाई कर लेते हैं। जो आ, कांटा का पेड़ होता है, मतलब जो कैक्टस का पेड़ होता है, उसमें मतलब लीव्स नहीं हुए, एक तो उसका थिक स्टेम होता है, ठीक है। आप उसका अगर ये देखिएगा, ये वाला पोर्शन अगर कभी काट के तो देखिएगा कितना मोटा परत होता है उसमें, ठीक है। ऊपर से स्पाइन बना रहता है, मतलब स्टेम है, ये स्टेम होता है और उस पर स्पाइन, पत्ता होता ही नहीं है जो ट्रांसपीरेशन होगा, तो वैसा इसका वेजिटेशन अडॉप्ट कर लेता है अकॉर्डिंग टू द रेनफॉल। फिर वैसे ही आप जैसे अंदर जाते रहिएगा तो आपका बारिश कम होते जाता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए ये एक तो इसको ये वाला जो साउथ वेस्ट मानसून है उसके उसके कारण भी बारिश हो रहा है, और जो यहाँ पे जो बे ऑफ बंगाल ब्रांच है उसके कारण भी बारिश होता है on the eastern coast of India. तो जो इस वाला पार्ट, ये वाला पार्ट होगा जिसमें कि उड़ीसा आ जाता है, थोड़ा वेस्ट बंगाल आ जाएगा, हल्का झारखंड का पार्ट आ जाएगा, ये सब में क्या होता है ना कि ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट, पर जैसे अंदर जाते रहेंगे ना तो वो tropical deciduous dry deciduous forest हो गया। वही अगर हम इंडिया का अपर पार्ट देखें तो वहाँ जो रेनफॉल है वो इन द फॉर्म ऑफ मतलब क्या होता है, in the form of snowfall होता है, तो वहाँ पर अल्पाइन फॉरेस्ट होता है। उसका जो ट्री का शेप होता है वो इस टाइप का होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि अगर बर्फ़ होगा तो वो स्लैंट कर देगा, वो एक तरह एक्यूमुलेट नहीं होगा, क्योंकि एक्यूमुलेशन से बैक्टीरिया ग्रोथ होता है, ठीक है। तो ऐसा ये पक्का है कि आ, मतलब ये रिलेशन आप अच्छे से बता सकते हैं कि रेनफॉल जो है वो नेचुरल वेजिटेशन से कैसे रिलेटेड है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिटिकली इवेलुएट। तो आप ये देख सकते हैं क्रिटिकली इवेलुएट मतलब पॉजिटिव भी बताना है, नेगेटिव भी बताना है। The favourable factors leading to the establishment and development of the iron and steel industry of India, ठीक है। तो iron and steel industry is the backbone of the industry of India, ये बता सकते हैं। फैक्टर्स क्या क्या है, तो फैक्टर्स क्या है इसमें, तो आप एक डायग्रामेटिकली बना सकते हैं द फैक्टर्स. इसमें आप लिखिएगा रॉ मटेरियल्स हो गया, लेबर हो गया, ठीक है, वाटर अवेलेबिलिटी हो गया, फिर हो गया आपका लोकेशन हो गया, ठीक है। ये सब आपका बहुत ज़्यादा इसमें फैक्टर्स आ जाते हैं, तो आपको उसको एक्सप्लेन करना है। फिर इसमें हम लोग इम्पॉर्टेंटली वेबर का थ्योरी लिख सकते हैं, ठीक है। वेबर का थ्योरी लिख सकते हैं कि जो उसका एक लोकेशनल ट्रायंगल थ्योरी दिया था कि अगर रॉ मटेरियल का वेट जो है वो ज़्यादा होता है, ठीक है, तो जो इंडस्ट्री होता है वो पास में लोकेटेड है, और ये इंडस्ट्री लोकेटेड है, ये मार्केट है, ये रॉ मटेरियल वन है, ये रॉ मटेरियल टू है, तो आपको ये भी बताना था, ठीक है। तो आप ऐसे करके इस आंसर को कंक्लूड कर सकते हैं। जो फोर्थ क्वेश्चन था इसमें था कि discuss in detail the occurrence occurrence and the distribution of coal in Jharkhand. Occurrence कैसे अकर हुआ, तो आपको इसमें बताना है कि कैसे गोंडवाना लैंड के थ्रू यहाँ पे झारखंड में कोल का जो फॉर्मेशन है वो बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे बिटुमिनस टाइप ऑफ कोल मिलता है, और उसका डिस्ट्रीब्यूशन बताना है कि पांच प्लेसेस में पांच अलग अलग जगह, जैसे कि आपका हो गया झरिया हो गया, और फिर आपका फिर गिरिडीह वाला एरिया हो गया, फिर आपका बोकारो में चंद्रपुरा हो गया, वो सबको आपको अच्छे से बताना है, ठीक है।
तो आज का वीडियो में यही था जिसमें हम लोग डिस्कस किए HISTORY GEOGRAPHY PAPER को ऑफ ऑफ JPSC mains. आने वाले लेक्चर्स में I will also try to discuss the left out portion, जो कि तीन पेपर और बाकी है, ठीक है, जो दो पेपर और बाकी है, जो कि है पॉलिटी वाला और इकोनॉमी वाला। Rest I have already discuss, आप वो देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो, मेरे एफर्ट्स।